Hello everyone, welcome you all at the MS tutorial. Hope you all doing good. तो आज मैं आप सबको इस वीडियो में जो हमारा 15 ऑफ सितंबर से एग्जामिनेशन होने वाला है सभी Ex students का और फाइनल सेमेस्टर के रेगुलर स्टूडेंट का, उसमें मैंने बताया था कि आपको फ्रंट पेज जो है वो यूनिवर्सिटी के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा और उसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर से, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी ने अपने पोर्टल पे जो है सभी स्टूडेंट के स्टूडेंट login में अपलोड कर दिया, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको डाउनलोड करके बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कैसे उसको फिल करना है, क्या-क्या फिल करना है और answer sheet कहाँ से लिखना स्टार्ट करना है, तो एवरीथिंग देखेंगे। Okay, but yes, before start the video, अगर अब तक आपने ms tutorial subscribe नहीं किया तो मेक श्योर सब्सक्राइब इट। यहाँ पे आपको फ़र्स्ट ईयर के सभी वीडियोज मिलेंगे ऑल सब्जेक्ट्स के, लाइक आपका M one, M two, M three, chemistry, basics chemistry हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, बेसिक इलेक्ट्रिकल हो गया, जो हमारे फ़र्स्ट ईयर के सभी सब्जेक्ट्स होते हैं जो कि सभी ब्रांच के स्टूडेंट के लिए कॉमन होता है। ओके, और साथ ही साथ फाइनल ईयर तक के स्टूडेंट के लिए, या तो फिर अगर आप आगे भी प्रिपरेशन कर रहे हो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, तो उसके लिए भी मैं वीडियोज एंड ऑल प्रोवाइड करूंगा। न्यूमेरिकल्स हो गया, आपका एमसीक्यू क्वेश्चंस हो गया और आपके इंटरव्यू क्वेश्चंस के प्रिपरेशन के लिए जो मैकेनिकल के स्टूडेंट है पर्सनली उनके लिए जो है डेफिनेटली बेनिफिशियल होगा। So make sure you subscribe the MS tutorial. तो अब जो है हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और इस पे सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूँ रिगार्डिंग टाइम टेबल। बहुत सारे स्टूडेंट मुझे टाइम टेबल को लेके comment में मेंशन कर रहे थे कि sir time table and all का क्या है। तो टाइम टेबल ऑलरेडी वेबसाइट पे प्रोवाइड कर दिया गया है RGPV के, वहाँ पे आप जाके डाउनलोड कर लो। ये देख सकते हो, यहाँ पे भी आपको डायरेक्टली है तो यहाँ से भी आप ले सकते हो। आपका जो भी ब्रांच है और जो भी आपका कोर्स है, अगर आप बी के हो तो बी सेलेक्ट करो, या तो फिर अगर बी टेक के हो तो बी टेक आप सेलेक्ट करो और उसके अकॉर्डिंग जो है आप अपना टाइम टेबल डाउनलोड करके शेड्यूल के अकॉर्डिंग एग्जामिनेशन दो, ठीक है। तो ये तो आपका पहला डाउट क्लियर हो गया। अब दूसरा जो डाउट था स्टूडेंट का कि यूनिवर्सिटी जो है कब हमें प्रोवाइड करेगी फ़र्स्ट पेज, तो फ़र्स्ट पेज जो है यूनिवर्सिटी के द्वारा प्रोवाइड कर दिया गया है। तो आप सिंपली स्टूडेंट login में जाओ, वहां से जाके आप जो है login कर दो। ये मैं यहाँ पे एक स्टूडेंट का login करके आपको दिखा रहा हूँ और इससे जो है आपको डेफिनेटली पता चल जाएगा कि कैसे आपको login करके अपना डाउनलोड करना है और फ़र्स्ट पेज में आपको क्या क्या फिलअप करना है, कैसे क्या करना है, वो सब कुछ पता चल जाएगा। तो जैसे ही आप स्टूडेंट login यहाँ से ओपन करोगे, ये आपका फर्स्ट डैशबोर्ड जो है यहीं पे आपको मिल जाएगा। आपको फर्स्ट वाला यहाँ पे क्लिक क्लिक करना है, end sem examination June 2024 offline open book examination only, ठीक है। तो जब आप इसको क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे देखो, ये आपका कंप्लीट फॉर्म जो है ये ओपन हो गया। तो ये आपका फ़र्स्ट पेज होगा answer sheet का। तो होप सो आपको दिख रहा होगा। अब देखो इसमें क्या क्या फिल करना है और क्या क्या इसमें बोला गया है, ये मैं आपको दूसरे टैब में डाउनलोड करके बता देता हूँ और थोड़ा लिख के भी बता देता हूँ कि कैसे क्या होगा, ठीक है।
हम्म, तो ये अब मैंने इसको डाउनलोड करके अपने पीडीएफ फाइल में ले लिया। अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा हुआ END SEM EXAMINATION जून 2020, तो इससे आपको जो है घबराना नहीं है। जो आपका जून में एग्जामिनेशन होने वाला है वही पोस्टपोन हो गया और उसी का ये एग्जामिनेशन फिर से लिया जा रहा है, ठीक है। तो ऑफलाइन ओपन एग्जामिनेशन बुक, इससे आप क्लियर होंगे क्योंकि आपका एग्जामिनेशन में सिर्फ यहाँ पे क्वेश्चन यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करेगी ऑनलाइन, बाकी लिखना आपको घर पे है, तो वो एक तरह से आपका ऑफलाइन हुआ। और ओपन बुक इसलिए बोल रहा है बिकॉज आप यूज कर सकते हो कोई भी book as a reference for answer writing, ठीक है। और ये सभी कोर्स के स्टूडेंट के लिए है, B, BTech, B pharma, BTDC, जितने भी यहाँ पे दिख रहा है कोर्सेस एंड ऑल, सबके लिए है, ठीक है। सभी कोर्सेज के स्टूडेंट का Back Paper का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो गया है 15 सितंबर से। सभी अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग टाइम टेबल डाउनलोड कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंग जो है आप एग्जाम दीजिए, ठीक है। और गाइडलाइंस एंड ऑल के रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, 2-3 वीडियो, आप उसको जाके देख सकते हो, तो अच्छे से और श्योर हो जाओगे कि क्या गाइडलाइंस एंड ऑल है और कैसे आपको पीडीएफ एंड ऑल स्कैन करना है। तो अब बात आता है कि आपको फिल क्या क्या करना था फ़र्स्ट पेज में, तो वो देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको total number of pages use लिखना है, ठीक है। जितने भी नंबर ऑफ पेजेज आपके यूज होंगे आंसर राइटिंग में वो आपको लिखना है, ओके। फिर दूसरा यहाँ आपका सब्जेक्ट को, जो भी पेपर आप दोगे, जो भी Back Paper का आपका एग्जाम होगा, सबसे पहले यहाँ पे आपको सब्जेक्ट कोड लिखना पड़ेगा। जैसे मान लो आपका सब्जेक्ट कोड एम ई 8001 है, ठीक है, तो यहाँ पे आप फिल कर दोगे, डजेंट मैटर आपका ये पूरा फिल हो रहा है या नहीं हो रहा है, आप बस फिल कर दोगे सब्जेक्ट कोड, ठीक है। आपका शेड्यूल में सब्जेक्ट कोड जो लिखा होगा वही सब्जेक्ट कोड आपको फिल करना है। सब्जेक्ट टाइटल, आपका सब्जेक्ट का क्या नाम है, कोई भी नाम हो, जैसे आपका हो गया टर्बो मशीनरी एंड ऑल, तो ऐसे आपको नाम लिखना है यहाँ पे। उसके बाद आपको enrollment number आपका लिखना है, जैसे मान लो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 0172 एम ई, कुछ भी जो भी है आपका यहाँ पे लिख दो, आपका ये enrollment number होगा। फिर उसके बाद डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको लिखना है। उसके बाद आपका शेड्यूल क्या है, मतलब फर्स्ट सिटिंग है या तो फिर सेकंड सिटिंग है, वो आपको लिखना है। फिर यहाँ पे कैंडिडेट को अपना सिग्नेचर करना है और फिर उसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। और फिर यहाँ पे आपको एक आइडेंटिटी प्रूफ के लिए कि आप सेम पर्सन हो, उसके लिए आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड या तो फिर PAN card, voter I card, किसी भी कार्ड का आपको यहाँ पे नंबर फिल करना होगा, ओके। ये हो गया आपका कंप्लीट कि फ़र्स्ट पेज में आपको क्या क्या फिल करना है। अब सेकंड में यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन फिर से दिया गया है, तो उस इंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। पहला इंस्ट्रक्शन है candidate must start writing from this page. अब देखो बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन ये था कि जहाँ से हम पेज लिखना स्टार्ट करेंगे वहाँ से नंबरिंग करेंगे 1 2, या तो फिर हम इसी पेज से करेंगे। तो पहले मुझे जो लगा था कि इंस्ट्रक्शन में बोला गया था कि फ़र्स्ट पेज से नहीं लिखना है, सेकंड पेज से लिखना है, तो दैट्स वाई मैंने बोला था कि आपको सेकंड पेज से नंबरिंग करना है। बट यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि आपको answer sheet जो है वो यहीं से लिखना है। यहाँ पे देख रहे हो स्पेस, यहीं से आपको आंसर लिखना स्टार्ट करना होगा, तो मतलब आपका पेज नंबर 1 जो है यही हो जाएगा, ठीक है।
तो ये कंफ्यूजन क्लियर हो गया। फिर नेक्स्ट बोला गया any part of page pages should not be left blank, this is necessary to reduce the size of the PDF file. Before uploading the PDF file please check and ensure that written text is readable, ठीक है। जैसे ही आप अपना answer sheet complete fill up कर लोगे तो ऐसा नहीं आपको रखना है कि बीच बीच में बहुत ज्यादा जगह जो है आपने छोड़ दिया। जैसे मान लो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, अपना आंसर लिखते हैं और उनका आंसर मान लो यहीं पे कंप्लीट हो गया, ठीक है, तो वो क्या करेंगे कि ये वाला पेज पूरा कंप्लीट छोड़ के दूसरे वाला पेज स्टार्ट कर देंगे। तो ऐसा आपको नहीं करना है, यूनिवर्सिटी ये बोल रही है कि आपको ब्लैंक नहीं छोड़ना है और अच्छे से फिल करना है पेजेज को, ताकि आपका पीडीएफ का साइज जो है वो ज्यादा बड़ा ना हो। जितना ज्यादा छोटा रहेगा उतना ही ज्यादा आपको अपलोड करते वक्त आंसर शीट इजी होगा, ठीक है, नहीं तो आपको टाइम लेगा और अगर सर्वर एरर हुआ तो इशू भी हो सकता है। तो आपको ये कोशिश करना है कि आप जो है ज्यादा से ज्यादा पेज को भरें और कम पेज में आंसर लिखने का कोशिश करें। अब इसके लिए ऐसा नहीं कि आप आंसर लिखने से कंप्रोमाइज कर लो, जितना पेज में आंसर हो रहा है जाने दो, बट एक्स्ट्रा अननेसेसरी पेज आपको नहीं छोड़ना है। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है there should not be any cutting overwriting in enrolment number. ये बहुत ही उन्होंने स्पेसिफिक बोला है। यहाँ पे जो आप enrollment number फिल करोगे इसमें कोई कटिंग नहीं होना चाहिए, ना तो कोई ओवर राइटिंग होना चाहिए, ठीक है। हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट फिलअप करते वक्त गलत कर दें, तो ऐसा नहीं है कि आप वही वाला सबमिट कर दो। अगर आपने गलत कर लिया तो आप दूसरा प्रिंट आउट निकालो और दूसरा प्रिंट आउट निकाल के फिर से सबमिट करो। एज ए सेफ्टी आप सब प्रिंट आउट जब निकालोगे एग्जाम के लिए तो आपका सबसे पहले तो जितना Back Paper है, ठीक है, उस Back Paper के लिए उतने पेज ये वाला निकाल लो, क्योंकि यही वाला पेज सारे Back Paper में आपका काम आएगा। और चार पांच जो है एडिशनल ये वाला पेजेज प्रिंट आउट करवा लेना, फोटोकॉपी करवा लेना, ताकि अगर आपका कोई मिस्टेक हो जाए फ़र्स्ट पेज में तो आप उसको चेंज करके फिर से फिलअप कर सको, ठीक है, ताकि उस समय आप हड़बड़ी में ऐसा नहीं करो कि आपके पास एक्स्ट्रा पेज नहीं है और आपने वही वाला दे दिया। तो यहाँ पे स्पष्ट बोला गया है कि ओवर राइटिंग एंड ऑल नहीं करना है enrollment number में, ओके। फिर यहाँ पे बोला गया है answer must be to to the point. Answer आपको टू द पॉइंट लिखना है, ज्यादा कहानी नहीं बनाना है। और जैसे ऑफलाइन एग्जाम में होता है कि गीत वीत गाना वाना सब लिख देते हैं, वैसा कुछ नहीं करना है, ठीक है। टू द पॉइंट आंसर लिखिए और आपको अच्छे से मार्क्स मिल जाएगा उस पर, ठीक है। फिर यहाँ पे बोला गया student should take the print out of this page as much before the start of the exam and complete the entries, ठीक है। स्टूडेंट को पहले ही इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है। सिंपल आप अपने स्टूडेंट login में लॉग इन कर लेना, वहां से आप डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट निकाल लेना, या तो फिर ये वाला पेज जो है मैं आपको डाउनलोड करके अपने telegram group में प्रोवाइड कर दूंगा। तो अगर आप telegram group में ऐड नहीं है तो वहां पे ऐड हो जाओ, वहां पे आपको मिल जाएगा। ग्रुप का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से आप ऐड हो सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे बोला गया candidate must enter the total number of the pages used their answer sheet. जितना भी आंसर शीट में उन्होंने यूज किया उन सबको आपको यहाँ पे ऐड करना है, ये सबसे सबसे ज्यादा मस्ट है, ठीक है। यहाँ पे आपको ऐड करना है कितने नंबर ऑफ पेजेज में आपका आंसर हुआ, तो ये आप पहले नहीं कर सकते हो, ये एंट्री आपको बाद में करना है जब आप आंसर लिख लोगे, ओके। फिर यहाँ पे बोला गया please read the instruction for the exam June 2020 which is already uploaded in the website rgpv dot A C. तो ये मैंने इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने तीन वीडियो बना दिए हैं, कोई भी कंफ्यूजन हो वो सारा कंफ्यूजन आपको उन तीनों वीडियो को देखने से खत्म हो जाएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या तो फिर आप चैनल पे भी जाके देख सकते हो। ओके, फिर यहाँ पे बोला गया student have to number each page and put their signature on the bottom of the page. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पहले नहीं बताया गया था इंस्ट्रक्शन में, अभी उन्होंने यहाँ पे एडअप किया है कि हर पेज पे आपको पेज नंबर लिखना है और पेज नंबर के लिखने के साथ साथ बॉटम पेज में, मतलब यहाँ पे आपको इस वाले एरिया में आपको सिग्नेचर करना है यहाँ पे, ठीक है, जो भी आपका सिग्नेचर हो ये। और ये भी पता होगा आपको कि आपका हर पेज में पेज नंबर भी लिखना है, आपका enrollment number भी लिखना है और सब्जेक्ट कोड भी लिखना है, ठीक है, हर पेज के ऊपर में। ये मैंने इंस्ट्रक्शन में बताया है। तो ये आपका कंप्लीट इंस्ट्रक्शन हो गया और फ़र्स्ट पेज में क्या क्या फिलअप करना है ये हो गया। उसके बाद आपको यहाँ से आंसर राइटिंग, जैसे आपका क्वेश्चन जो भी दिया होगा तो क्वेश्चन आपको नहीं लिखना है, क्वेश्चन के बदले में सीधा आप क्वेश्चन नंबर लिखो यहाँ पे, जैसे एक हो गया और उसका आंसर लिखो यहाँ पे answer, and you have to start your answer writing from here. Okay, यहाँ से आप अपना आंसर लिखते जाओ जो भी आपका आंसर है। और हाँ, एक बात और यहाँ पे बोला गया था, बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन था कि हम ब्लैंक पेज यूज करें या तो फिर लाइन वाला, तो आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हो। और यहाँ पे देखो यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी लाइन वाला पेज प्रोवाइड किया है, तो अब ये बात श्योर हो जाओ कि आप लाइन वाला पेज पे आंसर लिख सकते हो, इस पे लिखना आसान भी होता है। बट ये पेज का साइज जो है आप ए फोर रखना, ठीक है, ताकि पिक जब क्लिक करो तो आपका पेज का साइज जो है वो छोटा बड़ा ना हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि पीडीएफ में एक पेज आपका छोटा दिख रहा है और एक पेज आपका बड़ा दिख रहा है, तो इसलिए आप सेम साइज का ए फोर साइज का रखना। ए फोर कौन सा साइज होता है आपका, फोटो कॉपी वाला जो पेज होता है वो वाला, तो उसी साइज का अगर आपके पास कॉपी है तो वो वाला पेज फाड़ के लिख लो, नहीं तो उससे भी बेटर आप ये करो कि सेम साइज का कॉपी लेके जाओ और उसी कॉपी का प्रिंट आउट करवा लो। इससे ये होगा कि आपका एग्जैक्ट ए फोर साइज का जो है, अगर आपका कॉपी का साइज थोड़ा छोटा बहुत भी है तो बट आपका जो प्रिंट आउट करोगे उससे आपको आ जाएगा, बिल्कुल ए फोर साइज का आ जाएगा और वहां पे आप आंसर लिख सकते हो। या तो फिर सिंपली आप गूगल में भी जाके टाइप करना, गूगल में भी आपको जो है ये लाइन वाला पेजेज मिल जाएगा ए फोर साइज में, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप बस ए फोर साइज का रहना चाहिए और ये लाइन वाला भी यूज कर सकते हो एंड यस व्हाइट पेपर भी यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो होप आपका सारा कंफ्यूजन जो है वो क्लियर हो गया होगा। अब यूनिवर्सिटी ने सब कुछ आपको प्रोवाइड कर दिया है, बस आपको अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग उस दिन वेबसाइट पे जाना है, स्टूडेंट लॉगिन करना है, वहां पे आपको अपने पोर्टल पे मिल जाएगा क्वेश्चन और वहां से क्वेश्चन को नोट करके आपको अपना आंसर लिखना है, ठीक है, दैट्स इट। तो अब आप अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए and do well in the examination. Thank you so much and good luck.